Good morning all of you. सबसे पहले आप सभी लोगों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज के दिन हम उन सभी शहीदों को याद करते हैं, उन्हें नमन करते हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं जिनके बलिदान की वजह से आज हम इस आज़ादी के साथ जी पा रहे हैं, खुली हवा में सांस ले पा रहे हैं। तो चलिए अब बात करते हैं अपनी मेन वीडियो के बारे में। तो आज की वीडियो में क्या कुछ खास रहने वाला है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेरिकोज वेन्स के बारे में। यहाँ पर टोटल हम पांच सवालों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहला सवाल है वेरिकोज वेन होता क्या है। सवाल नंबर दो, वेरिकोज वेन के टाइप्स क्या हैं। सवाल नंबर तीन, वेरिकोज वेन के लिए मेडिकल गाइडलाइंस क्या कुछ कहती हैं। सवाल नंबर चार, क्या वेरिकोज वेन को अलाउड किया जाता है मेडिकल के अंदर। और सवाल नंबर पाँच, is operation of varicose veins is allowed और नॉट. इन सारे सवालों के जवाब आज की वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे what is varicose vein and the type of the varicose vein. तो आपके सामने स्लाइड मैंने लगा दी है। सबसे पहले तो definition according to W H O कि abnormally dilated saccular and cylindrical superficial veins. अब इसका देखो आपको मैं टोटल मतलब बताता हूं कि कुछ ऐसी अननेचुरल वेन्स जो आपकी डायलेटेड मतलब उभरी हुई होती हैं, जो आपकी स्किन के ऊपर उभर कर बाहर आ जाती हैं, उनको आप क्या कहते हो, उनको कहा जाता है आपकी वेरिकोज वेन्स यहाँ पर, ठीक है। सो, कुछ ऐसी वेन्स जो उभर कर बाहर आ गई, अब नॉर्मली जो शरीर के अंदर होनी चाहिए लेकिन फिर भी वो बाहर दिखाई दे रही है, तो क्या होंगी, वेरिकोज वेन्स। सामने पिक्चर के अंदर आप देख सकते हैं दो फोटो यहां पर लगाई गई हैं। सबसे पहले तो अगर मैं बात करता हूं कि लेफ्ट साइड की तरफ में आप उसके पैर पर देख सकते हैं कि कुछ वेन्स उभरी हुई हैं, that's that vein are a type of varicose vein. और दूसरी तरफ उनके पेट के नीचे राइट साइड के पिक्चर में आप देख रहे हो कुछ वेन्स उभरी हुई है, इन ये भी किस तरह का टाइप है, ये भी वेरिकोज वेन के टाइप्स हैं, ठीक है। So these are the different types of varicose vein. तो यहाँ पर एक पिक्चर के माध्यम से समझाया गया है कि आपकी जो वेरिकोज वेन्स होती है वो एक्चुअल में होती क्या है, ठीक है। अब आ जाते हैं क्लासिफिकेशन के ऊपर कि आपकी जो वेन्स होती है वो कितने टाइप की होती है। तो बेसिकली इनको तीन टाइप के अंदर डिवाइड किया गया है। सबसे पहले वेरिकोज वेन्स ऐसी डायलेटेड मतलब जो कि आपकी उभरी हुई होती हैं स्किन के ऊपर, जिनको आप पैल्पेबल मतलब होता है जिनको आप टच कर कर महसूस कर पाते हैं। कुछ ऐसी वेन्स जिनको आप छू कर बता सकते हो कि हाँ ये उभरी हुई नस है, ये उभरी हुई वेन्स है, वो वाली। दूसरा होता है रेटिकुलर वेन्स जो कि आपकी उभरी हुई नहीं होती लेकिन वो जाल की तरह आपकी फैली हुई होती है, जिनको आप छू कर नहीं बता सकते लेकिन हाँ आपको देखने से पता लगता है कि वेरिकोज वेन है। और तीसरी भी आपके पास इंटरडर्मिनल होती है जो स्किन के अंदर की तरफ होती है, उभरी हुई होती है लेकिन स्किन के अंदर की तरफ होती है आपकी, वो अंदर की तरफ उभरी हुई होती है, ठीक है। उनके यहाँ पर आपके साइज दिए हुए हैं। अब चलिए अगर बात करें आगे आपको यहाँ पर दो पिक्चर जो मैंने स्लाइड लगाई उसमें आप देख सकते हैं कि पहले वाली में जो रेक्टी रेटिकुलर वेन्स थी, जिसके अंदर स्पाइडर वेव्स भी इनको बोलते हैं, जहां पर ये जाल की तरह आपकी फैली हुई होती है और आप इनको छूकर महसूस नहीं कर सकते कि फैली हुई है, लेकिन आपको दिखने में पता लगता है हाँ ये वेरिकोज वेन है आपकी, क्योंकि ये आपकी जो आपके पैर के ऊपर या आपके जो लोअर आपका जो स्टमक होता है उसके नीचे आप इनको देख सकते हो फैली हुई, ठीक है। उसके बाद वेरिकोज वेन आपकी साइड में देख सकते हो, जिसकी वजह से आपकी एक गांठ टाइप की होती हुई आपकी जो वेन्स है वो ऊपर की तरफ उभरती है, वो साइड में आप राइट साइड के अंदर पिक्चर में देख सकते हो। ये सारे आपको टाइप बताए गए हैं कि वेरिकोज वेन कितने टाइप की यहाँ पर होती है। अब अगर बात करें नीचे बी पार्ट के अंदर स्ट्रेट वेन्स के अंदर, तो कुछ लोगों के हाथ की मसल्स दिख जाती हैं, कुछ लोगों के हाथ की जब एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, पुशअप्स वगैरह करते हैं तो वेन्स दिखने लग जाती हैं, उनको स्ट्रेट वेन्स बोलते हैं। और यहाँ पर लिखा गया है कि स्ट्रेट वेन्स जो होती हैं ये नॉर्मल वेन्स ही होती है, जब तक कि आपकी वेनिस रिफ्लेक्स के साथ आपकी कॉम्बिनेशन ना बनाए। उसके बाद अगर ये कॉम्बिनेशन बना लेती हैं सो ये आपकी पेनफुल एक प्रोसेस हो जाता है, जिसमें आपको हाथ को बेंड करने में और खोलने के अंदर दिक्कत होने लग जाती है। और जब तक आपके साथ ये आपकी वेनियस रिफ्लेक्स के साथ अगर ये कॉम्बिनेशन नहीं बनाती है तब तक इनको नॉर्मल माना जाता है, ठीक है। सो यहां तक आपको पता लग गया कि आपके जो वेरिकोज वेन्स होती हैं वो होती क्या और कितने टाइप्स की यहाँ पर होती हैं। अब अगर बात करते हैं मेडिकल गाइडलाइंस के अंदर कि आपकी वेरिकोज वेन्स के बारे में क्या कुछ कहा गया है, सो यहां पर आपके सामने आ चुकी है मेडिकल गाइडलाइंस पैरा नंबर उनतीस, ठीक है। हालांकि इससे ऊपर और भी थे, लेकिन हमें जो वेरिकोस वेन के लिए चाहिए था तो मैंने उतना ही आपके लिए लगा दिया है। वेरिकोस वेन्स के अंदर कहा गया है diagnosis of the varicose vein should be made on the basis of dilation and tortuosity of veins and after confirmation of incompetency of saphenofemoral junctions और perforators by relevant clinical test. Only pro, uh, prominence of veins should not be criteria for rejection, ठीक है। अब इस पूरी के बारे में क्या कुछ कहा गया है वो सुन लीजिए आप। यहां पर कहा गया है कि आपकी वेन्स जो हैं वो उभरी हुई हैं, सिर्फ उनको देखकर ही आपको रिजेक्ट नहीं किया जाएगा कि अगर आपकी वेन्स उभर रही हैं तो भाई इसका मतलब क्या हो गया है कि आपको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया क्योंकि आपके वेरिकोस वेन है। यहाँ पर कहा गया है कि आपकी जो डायग्नोस है वो प्रॉपर किया जाएगा, किसके बेस पर, आपके डायलेटेशन के बेस पर कि भाई आप जो आपके छूकर कि वो कितनी उभरी हुई है, कितनी आपकी वो पेनफुल है या नहीं है, क्या आपको उन जो वेन्स उभरी हुई है उनसे आपको कोई दिक्कत हो रही है या नहीं हो रही है। इन सारी चीजों को क्लिनिकल टेस्ट से अप्रूव करने के बाद ही आपको रिजेक्ट किया जाएगा या फिर आपको पॉइंट नहीं दिया जाएगा, ये डिसाइड किया जाएगा। इसके बाद कह रहा है even if even if operated are not be accepted because basic defect remains unchanged. कहते हैं अगर आप यहां पर ऑपरेशन करवा लेते हो और उसको ठीक करवा लेते हो उसके बाद भी आपको क्या किया जाएगा, स्वीकार नहीं किया जाएगा, क्योंकि ऑपरेशन करवाने के बाद भी जो अंदर से डिफेक्ट होता है, जैसे बताया गया है सेफिनोफॉर्मल जंक्शंस, ये कुछ एस एफ एन इस तरह से, एस एफ जे कुछ इस तरह से अंदर आपके रिफ्लेक्स एक्शंस होते हैं जिनसे आप वेन्स को तो ठीक करवा लेते हो, बट उस वेन्स के अंदर जो प्रॉपर आपका फ्लो, जो फ्लो होना चाहिए, जो आपका अंदर से ब्लड वगैरह का फ्लो होना चाहिए, वो प्रॉपर नहीं हो पाता है। उस वजह से ऑपरेशन के बाद भी आपका जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, क्योंकि ऑपरेशन से वेन तो ठीक हो सकती है, लेकिन जो आपका जो डिफेक्ट है वो अंदर से आप उसको चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये तो है मेडिकल गाइडलाइंस। अब बात करते हैं आखिरी जो सवाल था, क्या आपका जो मेडिकल गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग क्या आपके वेरिकोस वेन है उनको स्वीकार किया जाता है मेडिकल में या नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर मेडिकल गाइडलाइंस है, उसके अंदर आप पहरा नंबर यहाँ पर कहाँ पर गया आपका पैरा नंबर ई, ई पैरा नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं, माइल्ड वेरिकोसेल, ठीक है। माइल्ड वेरिकोसेल के अंदर लिखा गया है if veins are palpable after Valsalva manoeuvre otherwise invisible, ठीक है। देखिए ये कहता है अगर आप, किसका मतलब क्या है, कह रहे हैं अगर आपकी जो वेन्स हैं वो पैल्पेबल का मतलब होता है जिन्हें आप छूकर महसूस कर सको। मान लो मेरे यहाँ वेन्स है तो मैं उसको यहाँ पर छूकर बता सकता हूँ, हाँ यहाँ पर वेन्स है, बट किसके बाद, इसके बाद क्या बताया ना, वाल्सवा मैनोवर। वाल्सवा मैनोवर क्या होता है, एक टेक्निक होती है जिसके अंदर आपके नाक को बंद कर दिया जाता है, ठीक है, और नाक को बंद करने के बाद मुंह से आपको कहा जाता है कि हवा को आप प्रेशराइज करो, जिससे कि आपकी नसें जो है वो खड़ी हो जाती है प्रेशर क्यों, नाक बंद होने से जब आप जैसे कि गुब्बारे को फुलाते हो, इस तरीके से आपको एक टेक्निक होती है जिससे आपको हवा को ब्लो करना होता है, और उसके बाद अगर आपकी वेन्स खड़ी होती है तो वो नॉर्मल है, बट उसके अलावा आपकी जो वेन्स है वो दिखती हुई नहीं है। मान लो अगर विजिबल नहीं है, अगर आपकी वेन्स को आप बता नहीं सकते कि हाँ आपके अगर है, माइल्ड है, हल्का है, लेकिन दिखने में फूली हुई नहीं है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है, और आप उनको देखने में लगता है कि हाँ ये इनविजिबल है, आपकी आंखों से आपको दिखने पे इतना नहीं है कि भाई ये आपको साफ नज़र आ रही है, तो आपको मेडिकल गाइडलाइंस के अंदर पॉइंट नहीं मिलेगा और आपकी वहाँ पर स्वीकार कर ली जाएंगी, ठीक है। सो वेरिकोज वेन के अंदर बस यही है कि आपकी वेरिकोज पहले तो मेडिकल गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग आपकी चेक की जाएंगी, मेडिकल क्लिनिकल टेस्ट से चेक की जाएंगी कि अब क्या वो आपको ड्यूटी परफॉर्म करने में कोई दिक्कत कर रही है या नहीं कर रही है। अगर कोई दिक्कत नहीं है तो स्वीकार कर ली जाएंगी, माइल्ड है तो भी स्वीकार कर ली जाएंगी। और अगर आपको डॉक्टर ये कहता है, अगर आपको डॉक्टर ये बताता है कि भाई हाँ ये आपको आगे दिक्कत कर सकती है, ये डीप है, तो आपको रिजेक्ट किया जाएगा, अदरवाइज आपको जो रिजेक्ट है वो नहीं किया जाएगा। अब जो मैंने पीछे गाइडलाइंस बताई थी उसमें लास्ट वाला पहला नोट जो है वो आप एक बार देख सकते हैं। In case of the rejection recruitment medical officer will will fully justify in writing, ठीक है, कि वो क्या कह रहे हैं इस पूरे पैरे का मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको रिजेक्ट किया जाता है किसी भी चीज में तो मेडिकल ऑफिसर की ड्यूटी है वो आपको पूरा उसके अंदर गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग आपको लिखेगा कि आपको क्यों रिजेक्ट किया गया है, क्या पॉइंट बना है और इसकी किस वजह से आपको बाहर किया जा रहा है, उस ताकि आपको रीमेडिकल के लिए भी एक आपको पॉइंट मिल जाए। और अगर उसके अंदर कोई गड़बड़ पाई जाती है तो जो मेडिकल ऑफिसर होता है वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है। सो यही सारी चीज़ थी वेरिकोसेल के बारे में। होप सो आपके डाउट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। अब इसके अकॉर्डिंग आप चेक कर लीजिए कि आपके वेरिको, वेरिकोसेल जो है वो किस लेवल की है, ठीक है। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। और इसके बाद स्किन के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाली है जिसमें इसकी बहुत सारे बच्चों के स्किन प्रॉब्लम्स है, लेकिन उनको पता भी नहीं लगता कि हमें स्किन प्रॉब्लम्स है, उनको लगता हम ठीक है, बट मेडिकल में उनको दिक्कत आ जाती है। तो ऐसी ही स्किन प्रॉब्लम्स के ऊपर वीडियो आज शाम को या कल मॉर्निंग आ जाएगी, तो चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, नमस्कार।